Namaskaar doston, hmare YouTube channel smart prep with me में आपका स्वागत है। मेरा नाम Vinayak Tripathi है। आज हम इस video में बात करने वाले हैं एक बहुत ही भयंकर, एक तरह से कह सकते हैं महायुद्ध जो होते होते बच गया। तो अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और इस video को लास्ट तक देखें, क्योंकि सारी घटना एक दूसरे से जुड़ी हुई है। बहुत ही इम्पोर्टेंट, बहुत ही रोचक, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इस video में लास्ट तक बने रहें, हम आपको बताते हैं, विस्तार से बताएंगे इसमें किस तरह से दुनिया एक महायुद्ध से बच गई, पूरी दुनिया का विनाश होते होते कैसे बच गया। आज जो हम जी रहे हैं, आज ये ना होता, सब कुछ ख़त्म हो चुका होता, क्योंकि वो घटना इतनी अवश्यंभावी हो गई थी, उसको टालना इतना मुश्किल हो गया था। लेकिन किसी तरह से पूरे दुनिया और मान लीजिए कि संयुक्त राष्ट्र सब ने मिल के किस तरह से दुनिया को बचा लिया। तो आइए हम देखते हैं इस video में। शुरू करते हैं दोस्तों। हमारे चैनल का नाम है स्मार्ट प्रेप विद मी और मेरा नाम है Vinayak mani. तो दोस्तों शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने मैप खुला हुआ है अमेरिका का, और ये छोटा सा जो दिख रहा है ये आपका क्यूबा है। यहाँ देख रहे हैं ये क्यूबा है जिसको मैंने सर्कल कर दिया है, और ये ग्रीन कलर जितना है ये यूएसए है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो दोस्तों देखेंगे, शुरू करते हैं इस रोचक कहानी को। तो आप देखेंगे, आप जानते होंगे कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, ये दोनों घटनाएं हुई तो संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन हुआ। ये हुआ कि अब देश में शांति रहेगी, दुनिया में शांति रहेगी, युद्ध नहीं होंगे, विश्व स्तर पर युद्ध नहीं होंगे, लोग अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का पालन करेंगे। लेकिन कानून तो बन गए, लोगों ने क्या किया, देशों ने क्या किया, अपने अंदर अंदर सामरिक क्षमता बढ़ाना शुरू कर दिया, अपनी सैन्य शक्ति बढ़ाना शुरू कर दिया, हथियारों को इकट्ठा करना शुरू कर दिया। और इस क्रम में दो देश सबसे आगे थे, रसिया जिसको उस समय सोवियत संघ कहा जाता था, और ये USA, United States of America. इन दो देशों ने बहुत ज़्यादा हथियार इकट्ठा शुरू कर दिया। और आप जानते ही होंगे द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम का आविष्कार हो चुका था। हिरोशिमा और नागासाकी 1945 में फेंके गए थे परमाणु बम, जो जापान में है। आप इसको जान सकते हैं, कहीं पढ़े होंगे, जानते ही होंगे परमाणु बम के बारे में, किस तरह से हिरोशिमा और नागासाकी में आज भी जीवन सामान्य नहीं हो पाया है। वहाँ की मिट्टी, वहाँ की जलवायु, वहाँ के लोग, कुछ न कुछ डिफेक्ट उनमें रह ही जाता है, क्योंकि परमाणु युद्ध या फिर परमाणु बम का गिरना रेडिएशन है, वो बहुत सालों तक रहता है, उसका ख़त्म होना इतना आसान नहीं है। तो दुनिया इसका ट्रेलर देख चुकी है कि परमाणु बम क्या है। हालांकि उसके बाद से आज तक इस तरह का परमाणु बम नहीं गिराया गया या परमाणु युद्ध नहीं हुआ है। लेकिन दोस्तों इस कहानी में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से होते होते बचा। इसमें हम देखेंगे, शुरू करते हैं अपना video. तो जब द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ, हथियारों की होड़ शुरू हो गई। इस काल को शीतकाल कहते हैं। सोवियत संघ का विघटन होने से पहले के काल और द्वितीय विश्व युद्ध के बीच इसका जो समय था उसको शीत युद्ध कहते हैं, Cold War.
Cold war में सभी देश हथियार इकट्ठा कर रहे थे और हमारे देश में क्या था, नेहरू जी प्रधानमंत्री थे। हालांकि हमारा भी युद्ध हुआ चीन से उन्नीस सौ बासठ में, लेकिन हम गुट निरपेक्षता की ओर जा रहे थे। और अमेरिका क्या कर रहे थे, रूस क्या कर रहे थे, गुट बना रहे थे। जैसे कि उधर नाटो बनाया एक गुट, अमेरिका ने बनाया। तो जब ये हथियारों की होड़ चल ही रही थी, अब क्या था कि जब अमेरिका और रूस एक दूसरे के विरोधी थे, एक दूसरे को नीचा दिखाने में लगे रहते थे, किस तरह से आगे जाया जाए। तो इसी में आप देखेंगे कि जब उदय होता है पूंजीवाद और साम्यवाद का, तो दोस्तों यहाँ देखेंगे आप कि किस तरह से पहले क्यूबा जो देश है, छोटा सा देश है, हमने इंडिकेट यहाँ लिख देते हैं इसको हम क्यूबा, आप समझ पाएंगे इसको। जो मैंने सर्कल किया है उसका नाम है क्यूबा, यहाँ लिख देते हैं क्यूबा। तो इसको देखेंगे दोस्तों, क्यूबा में क्या था कि पहले था पूंजीवाद उन्नीस सौ उनसठ के पहले तक, या कह लीजिए उन्नीस सौ उनसठ तक पूंजीवाद था। अमेरिका ने काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया, सारी चीज़ें खुली हुई थी, सब इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, सब चल रहा था अपने तरीके से। लेकिन उन्नीस सौ उनसठ के बाद क्या हुआ कि यूएसएसआर के सहयोग से, यही रूस रूस के सहयोग से क्यूबा में फिडेल कास्त्रो नाम का एक कह लीजिए कि साम्यवादी था या फिर मार्क्सिस्ट लेनिनवादी था, उसने सत्ता संभाल लिया। मतलब सत्ता में वो आने की कोशिश कर रहा था पहले से ही, और यूएसएसआर की मदद से वो सत्ता में आ गया। सत्ता में आने के बाद उसने साम्यवाद स्टार्ट कर दिया। जहाँ पूंजीवाद साम्यवाद, पूंजीवाद साम्यवाद में अंतर आप समझिए। पूंजीवाद में क्या है कि सारी चीज़ें खुली रहती हैं, मार्केट ओपन रहता है सबके लिए। साम्यवाद में क्या है कि साम्यवाद में सरकार का नियंत्रण बढ़ता जाता है, मतलब गवर्नमेंट निर्धारित करती है कि चीज़ें कैसे होंगी, क्या होंगी। ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट हस्तक्षेप करती है इसमें। लोगों का इंटरफेयर मार्केट में कम रहता है, मार्केट खुला हुआ नहीं रहता। क्योंकि पूंजीवाद में यह है कि शोषण होता है, जैसे अमीर, ये कह नहीं सकते कि शोषण होता है, लेकिन ज़्यादातर देखा जाता है कि अमीर अमीर होते चले जाते हैं, गरीब गरीब होते चले जाते हैं। लेकिन साम्यवाद में सरकार का नियंत्रण रहता है। अगर सरकार अच्छे से काम करती है तो हो सकता है वहाँ भी कुछ फ़ायदे हैं, कुछ नुकसान है। लेकिन क्यूबा में साम्यवाद आ गया। अब साम्यवाद आने के बाद क्या हुआ कि आप देखेंगे कि अमेरिका का वर्चस्व कम होने लगा क्यूबा से, अमेरिका को काफ़ी ज़्यादा नुकसान होने लगा, अमेरिका के व्यापारियों को नुकसान होने लगा। तो अमेरिका धीरे धीरे शिकंजा कसने लगा इनके ऊपर, इनके ऊपर दबाव बनाने लगा कि ये इस तरह से ना करें। लेकिन साम्यवादी से प्रेरित थे ये रूस से, और ये इनका इंटेंशन ही यही था, ये करने ही यही आए थे कि साम्यवाद फैलाएंगे, पूंजीवाद को हटाएंगे। तो इसमें आप देखते चलेंगे कि होता क्या है कि रूस जब मदद करने लगा तो अब क्यूबा और रूस को ये मतलब ये शक होने लगा, या फिर ये मान लीजिए कि ऐसी आशंका लगने लगी कहीं अमेरिका इन पे आक्रमण करके अधिकार करने कर ले, क्योंकि देख रहे हैं आप जो ग्रीन कलर है वो अमेरिका है और क्यूबा कितना पास है। ये जो टेल निकली हुई है इसको फ्लोरिडा कहते हैं, ये उसका फ्लोरिडा जगह है अमेरिका का। यहीं पे आप सुनते होंगे एक बीच है, मायामी बीच, बहुत ही फेमस बीच है। कभी आप इसको गूगल सर्च करके देखिएगा, मायामी बीच है यहीं पे, बहुत फेमस है। तो ये अमेरिका है ग्रीन कलर से, क्यूबा बहुत पास है। तो इन लोगों का शक होने लगा कहीं इस पर हमला करके ये क्यूबा को कब्जा न कर ले। तो रसिया ने क्या किया, उस समय रसिया में जो सत्ता संभाल रहे थे वो उनका नाम था निकिता ख्रुश्चेव। इन्होंने क्या किया, और इस समय अमेरिका में जो राष्ट्रपति थे उनका नाम कैनेडी था। इसको हम आपको लिख के बता देते हैं। यूएसए में शासन कौन संभाल रहे थे? कैनेडी। और रसिया में उस समय का यूएसएसआर कहा जाता था, यहाँ शासन संभाल रहे थे निकिता ख्रुश्चेव। ख्रुश्चेव, इसकी इंग्लिश भी लिख देते हैं, ख्रुश्चेव। ये शासन संभाल रहे थे। अब ये लोग आपस में लड़ रहे थे, महाशक्ति बनने की होड़ में लगे हुए थे। क्यूबा में मौका मिल गया। रसिया ने क्यूबा को समझाया कि भाई देखो, तुम्हारे ऊपर कब्जा कर लेंगे, तुम्हारे ऊपर आक्रमण कर लेंगे, हम तुम्हारी मदद करेंगे, हम तुम्हें मिसाइल देंगे, हम तुम्हें सामरिक शक्ति देंगे। लेकिन फिडेल कास्त्रो क्या थे कि वो दब रहे थे, वो लेने के लिए इतना इच्छुक नहीं थे। यहाँ ये चाहते थे कि हमारी सुरक्षा हो, रसिया का हाथ हमारे ऊपर रहे, साम्यवाद का हाथ हमारे ऊपर रहे, लेकिन उनको इतना नहीं लगता था कि अमेरिका आक्रमण करके ऊपर कब्जा कर लेगा और मिसाइल जैसी लगाने का कि बात बहुत आगे बढ़ जाती और हो सकता है युद्ध होता तो सबसे ज़्यादा नुकसान क्यूबा को ही होता, क्योंकि छोटा सा देश है और यही युद्ध भूमि बनता वहाँ पे। रसिया तो भाई वो दूर दूर से आया हुआ था। अभी हम आपको वर्ल्ड मैप पे दिखाएंगे कि रसिया कहाँ है और यूएसए कहाँ है और ये क्यूबा कहाँ है। तो सबसे ज़्यादा घाटा क्यूबा को ही होता, क्योंकि और अमेरिका के सामने क्या समस्या खड़ी हुई थी कि अमेरिका के सामने दोस्तों पहली बार, मान लीजिए कि पूरे इतिहास में पहली बार किसी ने अपना परमाणु हथियार अमेरिका के इतना करीब ले आया, इतना करीब कह सकते हैं कि अमेरिका उसकी रेंज में आ गया। क्योंकि अमेरिका ने हमेशा ये प्रयास किया है कि दूसरे देशों के पास परमाणु नहीं आने पाए, परमाणु हथियार नहीं आने पाए। आप इसी क्रम में देखेंगे जब भारत ने भी अपना परमाणु युद्ध है, परमाणु युद्ध नहीं, परमाणु बम का परीक्षण किया था, अमेरिका ने कितना ज़्यादा विरोध किया था, पूरे ट्रेड समाप्त कर दिए थे, भारत को एकदम बाइकाट करने लगा था। तो यही अमेरिका पूरे हमेशा से करता आया है कि वो परमाणु बनने ही नहीं देता। जैसे कि आप देख रहे हैं, <coughs> सॉरी, आप इसमें देख रहे हैं जैसे कि ईरान, आप देश का नाम सुने होंगे। ईरान में अमेरिका ने कितना परमाणु की उसकी नीति को लेकर कितना हस्तक्षेप किया, उसके ऊपर कितने सैंक्शन लगाए, मतलब कि व्यापार उनका रोकने की कोशिश की, पूरे दुनिया में उनको अलग थलग करने की कोशिश की। तो यहीं पे अमेरिका भी ये कर रहा था, लेकिन अमेरिका ने देखा कि इतना करीब उसके परमाणु हथियार आ गया, सोचा भी नहीं था वो। और रूस ने क्या किया कि धीरे धीरे परमाणु मिसाइल, बड़ी बड़ी मिसाइल अपना ले आके मध्यम दूरी की यहाँ पे लगा दिया। जब लगा दिया, क्योंकि अमेरिका के लोग, अमेरिका के व्यापारी ये सब तो रहते ही थे क्यूबा में, पूरी तरह से तो हटे नहीं थे, साम्यवाद आया जरूर था लेकिन पूरी तरह से नहीं आया था। तो देखेंगे दोस्तों, अभी हम आपको वर्ल्ड मैप में दिखाते हैं इसको कि किस तरह से रसिया ने कहाँ से मिसाइल ले आए, वहाँ से वो लोग जहाज़ पे मिसाइल रख के इसको ले आए, इसको हम आपको वर्ल्ड मैप में दिखा देते हैं। जब यहाँ देखेंगे कि रसिया वहाँ से जहाज़ से भर के ले आया तो कम से कम दो हफ्ते तीन हफ्ते गुजर गए, तब जाके अमेरिका को पता चला कि भाई कुछ हलचल हो रही है रूस में, यहाँ क्यूबा में। तब अमेरिका ने अपना यूट्यूब विमान और उसका सी आई ए जो है इसको लगाया उसमें सर्च में। तो इसको पता करने में उसको काफ़ी टाइम लग गया कि कहाँ से ये हो रहा है, कैसे हो रहा है। लेकिन उसने पता कर लिया कि भाई हाँ कुछ हलचल तो हो रही है। और वहाँ के लोग बता रहे थे कि भाई सिलेंड्रिकल कोई चीज़ है, बड़ी बड़ी चीज़ है, उसको ढक के रात में ले जाया जाता है शहर से, और शहर की सड़कों में मुड़ नहीं पाती है तो उसको काफ़ी मदद लेनी पड़ती है मुड़ने के लिए, इधर से उधर ले जाने के लिए। तो वहाँ पे वो लोग अड्डा बना रहे थे, मिसाइल को तैयार कर रहे थे। तो रसिया ने कहा कि भाई मिसाइल तो लगा रहे हैं, लेकिन मिसाइल का मुँह किधर रहेगा, हम मिसाइल किधर की ओर करके लॉन्च करें। तो जाहिर सी बात है किधर की ओर रहेगी, अमेरिका की ओर रहेगी। और अमेरिका ने अपने सैटेलाइट से, अपने यूट्यूब विमान से, इन सब चीज़ों से उसका पता लगा लिया कि मिसाइल यहाँ लगी। अब देखेंगे यहाँ पे कि रसिया, जहाँ मैं सर्किल कर रहा हूँ ये रसिया है, रसिया यहाँ से मिसाइल लेके आया और यहाँ पे थोड़ा जूम करके दिखाते हैं आपको, ये क्यूबा है, यहाँ इतनी दूर ले आके मिसाइल खड़ी कर दिया। अब मिसाइल जहाज़ से आ रही थी, पानी वाली जहाज़ से, बड़ी बड़ी जहाज़ हैं, तो अमेरिका जान नहीं पाया, फिर इतना सोचा नहीं था कि इतनी दूर से मिसाइल ले आके खड़ी कर देंगे और हमारे सामने परमाणु समस्या खड़ी हो जाएगी, परमाणु युद्ध की। तो जब अमेरिका को पता चला तो अमेरिका ने भी <coughs> तो अमेरिका ने भी क्या किया कि अपनी जहाज़ों को इधर से भेजा इसको काउंटर करने के लिए, या कह सकते हैं कि रोकने के लिए कि ये आगे ना बढ़ने पाए इस तरीके से। तो जो इधर से जहाज़ आ रहे थे रूस के इस तरफ से, तो इनको यहाँ पे रुकना पड़ा, या फिर इनको डर लगा, या फिर वो चेक दे रहे थे कि भाई आगे मत बढ़ो नहीं तो युद्ध होगा, हम एक तरह से अवेयर कर रहे थे। लेकिन रसिया ने क्या किया था, उसके पहले ही काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे इकट्ठा कर चुका था वो हथियारों को। अब देखेंगे दोस्तों कि जैसे ही ये उन्नीस सौ बासठ का दौर था, आपको हम बता दें, डेट बता देते हैं, उन्नीस सौ बासठ का दौर था, Sheet Yuddh चल रहा था। थोड़ा बैक में ले जाते हैं आपको, अमेरिका की तरफ से कनेडी शासन संभाले हुए थे, रूस की तरफ से क्रुश्चेव थे, और इसमें यूनाइटेड नेशन की भी काफ़ी भूमिका देखी गई दुनिया को बचाने को, विश्व को बचाने में। अब इसमें देखेंगे कि शुरुआत कैसे हुआ, रूस क्यों इतना बढ़ रहा था आगे की ओर। अब देखेंगे यहाँ जो रूस का एरिया है, हम आपको जूम करके दिखाते हैं, आपको यहाँ दिख रहा होगा तुर्की और ये इटली है। हम आपको एक video में बता चुके हैं पहले भी इटली के बारे में। तो ये तुर्की और ये इटली दो जगह, <coughs> सॉरी तुर्की, इटली और यूके, ये को आप देख सकते हैं, ये वाली एरिया, इन तीन जगहों पे अमेरिका ने अपने हथियार, अपनी मिसाइल पहले से ही जमा रखे थे। और ये एरिया पूरा रूस का है, ये आप देख रहे हैं जो देखिए कितना करीब अमेरिका की मिसाइल रखी हुई है यहाँ से। तो रसिया चाहता था कि हम किसी तरह से इनकी मिसाइल यहाँ से हटवाएं, और वो मौका ढूंढ ही रहा था। मौका मिल गया क्यूबा में। तो उसका इंटेंशन ये था कि यहाँ से मिसाइल, क्योंकि यहाँ से अगर परमाणु हथियार रखे हुए हैं तो कभी भी इनके ऊपर हमला किया जा सकता है और ख़त्म, क्योंकि रसिया का ये वाला एरिया तो पूरा बर्फ़ है, इधर वाला। रसिया का जो ज़्यादा जनसंख्या है इधर ही है, इस इस तरफ, और यहाँ किनारे किनारे लगा हुआ है परमाणु बम, मिसाइल लगी हुई है। उस समय अमेरिका ने मिसाइल बना लिया था, परमाणु मिसाइल। तो देखेंगे कि आप कितना खतरा रूस के ऊपर था, इसलिए रूस ने क्यूबा को आगे बढ़ाया और क्यूबा के कंधे बंदूक रख के उसने गोली चलाने की कोशिश की कि भाई मिटेगा तो क्यूबा मिटेगा, और वो अपना बचाव करने में लगे हुए थे। तो इस तरह से हम थोड़ा आपको घटनाक्रम के बारे में बता देते हैं, घटनाक्रम कैसे हुआ। घटनाक्रम में आप देखेंगे कि जैसे ही ये लगने लगा कि हाँ कुछ हलचल हो रही है, कुछ हो रहा है आगे पीछे, तो रूस ने अपना यूटू विमान, उसका एक जासूसी विमान है। अब रूस के बारे में जानेंगे आप, रू सॉरी अमेरिका, अमेरिका ने हमेशा से जासूसी की है, दूसरे के एरिया में घुसने की उसकी फितरत ही रही है। उसका ये मतलब उसकी आदत इतनी ज़्यादा ख़राब है, वो दूसरे के एरिया में ज़रूर झांकेगा। हमारे यहाँ भी जब परमाणु हथियार, हम परमाणु बम का परीक्षण करने वाले थे, उसने बहुत ज़्यादा अपना सैटेलाइट लगाया, ट्वेंटी फोर आवर मॉनिटर किया, फिर हमने किसी तरह से रात में काम करके किसी तरह से उसको कर लिया। रूस ने भी यही काम किया, रात में उसने काम किया, रात में उसने मिसाइल को तैनात कर दिया। अमेरिका इतना जासूसी कर रहा था उसके बावजूद जब मिसाइल लग गई, अब क्या करता, अब दिखावे के लिए तो कुछ करना ही पड़ता उसको। अमेरिका भी युद्ध नहीं चाहता था, क्योंकि उसके पता था कि एक दो बार युद्ध हो चुके हैं पहले ही, और इस बार युद्ध हुआ तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो देख वो रूस युद्ध रोकना चाहता, लेकिन दिखाने के लिए तो भाई कमज़ोर था नहीं, वो तो पहले से ही मजबूत था, कम से कम रसिया से तो मजबूत ही था, हालांकि रसिया भी उभर रहा था। तो उसने क्या, अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका ने भी अपने जहाज़ भेजे, अपने सैनिक भेजे, अपने जासूसी विमान भेजे, और अमेरिका के सामने दो विकल्प था। पहला विकल्प जो बीच बीच का विकल्प था या फिर युद्ध रोकने की कोशिश थी, वो था कि नाकाबंदी किया जाए। जैसा कि आप देखेंगे यहाँ पे, उसने सोचा कि क्यूबा को चारों तरफ से घेर लिया जाए और रसिया को सरेंडर करने के लिए बोला जाए। भाई रसिया तो दूर से चल के आया है, उसको तो रोका जा सकता है, उसके आगे जहाज़ ना आने पाए, उसको भी चेक दिया जा सकता है। इधर से इधर से रोक देंगे तो कहाँ आ पाएगा वो, इधर से नहीं आ पाएगा। और सोचा उसने कि इधर से घेराबंदी कर लेते हैं इसमें। इसको हम आपको इस वाली फ़ोटो में दिखाते हैं, ज़्यादा साफ दिखेगा। यहाँ पे आप समझिए कि यहाँ देखिए, अमेरिका ने क्या सोचा कि इसको हम यहाँ से घेराबंदी कर लेते हैं, नाकेबंदी कर लेते हैं कि चारों तरफ से घेर लेंगे, सरेंडर करवा देंगे। ये पहला विकल्प है। दूसरा विकल्प ये था कि सीधे युद्ध, अगर इधर नहीं, लेकिन आप ये देखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय नियम जो है उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर आपने नाकाबंदी की तो उसको एक युद्ध की चेतावनी माना जाएगा, और अगर, अगर अगला आदमी युद्ध करता है तो ये रहेगा कि हाँ इस नाकेबंदी की वजह से युद्ध हुआ।
दूसरे देश को दोष नहीं दिया जा सकता क्योंकि नाकेबंदी को युद्ध के रूप में माना गया है अंतर्राष्ट्रीय संधियों में, अंतर्राष्ट्रीय नियमों में। तो यहाँ देखेंगे कि जब नाकेबंदी करना शुरू कर दिया, रसिया तो पहले से ही तैयार था, तुरंत उसने इतना ज़्यादा सीरियस ले लिया कि भाई नाकेबंदी कर रहे हो युद्ध हो जाएगा, नाकेबंदी करोगे तो हम अटैक कर देंगे, इसको हम युद्ध मान के चलेंगे। इतना अमेरिका सोचा नहीं था। अमेरिका तो पीछे से आ रहा था, रशिया तो पहले से ही तैयार था, वो तो चाहता ही था कि अमेरिका किसी तरह शुरू करे हम उसके ऊपर अटैक कर दें तुरंत। ये घटनाक्रम चल ही रहा था। उसी बीच में क्या हुआ कि एक बार you to जासूसी विमान अमेरिका का, जो कि ताइवा, ताइवान के स्वामित्व का था, हम आपको दिखाएंगे अभी video में ताइवान कहाँ है, दिखाई देते हैं आपको रशिया को उसमें। इसमें क्या है कि आप इस मैप में देखिए, यहाँ पे आप दिखेगा चाइना। आप इस समय भी देख रहे होंगे कि चाइना और ताइवान, इसमें बहुत ज़्यादा खींचतान चल रही है इनके बीच में, चाइना और ताइवान के बीच में। आप देख रहे हैं कि ये ताइवान है, मतलब कि आज भी ये संकट खड़ा है कि कभी भी युद्ध हो सकता है। क्या है, चाइना हमेशा अपने फाइटर जेट ताइवान को उससे भेज देता है। ताइवान के पीछे कौन है? फिर से अमेरिका है ताइवान के पीछे। और अमेरिका भी चाह रहा है किसी तरह से चाइना अटैक करे, और चाइना भी चाह रहा है कि बार बार वो उसके एरिया में जा रहा है ताइवान, क्योंकि अमेरिका को गुस्सा रहा है। अमेरिका अपने फाइटर जेट वहाँ रखे हुए हैं। एक तरह से चाइ ताइवान तो केवल एक फील्ड है, भिड़ना चाहते हैं अमेरिका और चीन। तो यहाँ भी दोस्तों एक युद्ध की संभावना बनी हुई है, परमाणु युद्ध की, या कह सकते हैं विश्व युद्ध की संभावना बनी हुई है इस जगह आज की डेट में भी, 2021 में भी। तो यहाँ पे क्या था, ताइवानी जहाज़, और ये रूस का जो एरिया देख रहे हैं इधर, ये रूस का एरिया है। तो जो अमेरिकी स्वामित्व वाला ताइवानी जहाज़ था वो घूमते घूमते पता नहीं कैसे रूस के एरिया में पहुंच गया, you to. तो अमेरिका ने, रूस ने क्या किया, चेतावनी दिया तुरंत कि जहाज़ आ गया है, इसको रोकिए नहीं तो हम अटैक कर देंगे, मार के गिरा देंगे इसको। तो अमेरिका मान गया कि हाँ ठीक है भाई, गलती से चला गया। तो उसने एक बार सॉरी बोल दिया, <coughs> उसने एक बार सॉरी बोल दिया। लेकिन फिर क्या हुआ आगे, अमेरिका तो अपनी जासूसी से बाज नहीं आएगा, <coughs> अमेरिका तो अपनी जासूसी से बाज नहीं आएगा, उसकी तो ये आदत ही है। उसने फिर से लगातार वो ट्राई कर रहा था कि वो मतलब ट्रेस करना चाहता था कि ये क्यूबा में चल क्या रहा है। उसने फिर से यूट्यूब विमान भेजा, और इस बार यूट्यूब विमान भेजा और वो सफल हो गया। सफल क्या हुआ कि रास्ते में जो जहाज़ आ रहे थे उसकी उसने सैटेलाइट इमेज ली और उसमें देखा कि मिसाइल लोड है, मिसाइल रखी हुई है उसमें। और उसने तुरंत मीडिया को बुलाया अगले दिन 22 अक्टूबर को। 22 अक्टूबर को उसने मीडिया बना, पूरे दुनिया के मीडिया को बताया कि देखिए हमारे पास फोटोग्राफ हैं, किस तरह से रूस ने हमारे ऊपर अटैक करने की कोशिश की है, हम अपने बचाव में किसी भी तरह की अपनी बचाव प्रतिरक्षा प्रणाली को यूज करेंगे, इसमें हमारी कोई गलती नहीं होगी क्योंकि हम अपना बचाव करेंगे। उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, दो दिन बाद, अब देखिए कैसे विश्व युद्ध की ओर बढ़ने लगे ये लोग। दो दिन बाद चाइना ने क्या कहा कि हमारी सहानुभूति या हम क्यूबा के साथ हैं, अगर क्यूबा के साथ कुछ गलत हो रहा है तो हम क्यूबा के साथ हैं। अब देखिए चाइना कूद गया, रूस कूद गया, उधर अमेरिका है ही, और अमेरिका का संगठन नाटो, नाटो में कई सारे देश हैं, तो वो तो पहले से ही।
जैसे उसने पहले से ही कई जगहों पर हथियार लगा रखा है तो वो भी उसके मित्र देश थे। तो एक तरह से मान लीजिए कि कई सारे देश इसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं। अब क्या है, अब केवल युद्ध होना बाकी रह गया था, क्योंकि अब सब उसी तरफ बढ़े, सब यही चाहते, सिर्फ अमेरिका चाहता था किसी तरह से युद्ध को बचाया जाए, क्योंकि सबसे ज़्यादा नुकसान इस बार अमेरिका को होता, क्योंकि वो पूरे दुनिया पे महाशक्ति बन चुका था, सारा देश को, सारी दुनिया को सामान बेच रहा था। अब क्या होता, वही अगर युद्ध में उलझ जाता। देखिए दोस्तों, देखें दूसरे विश्व युद्ध में भी अमेरिका क्या किया, अमेरिका ने केवल सामान बेचा, लास्ट में ज़रूर जापान ने उसको खींच लिया युद्ध में। हालांकि जापान की बहुत बड़ी भूल भी कही जा सकती है, लेकिन अमेरिका युद्ध से बचता रहा, युद्ध से बचता रहा। तो यहाँ भी वो बचना चाहता था, लेकिन अब डायरेक्टली तो नहीं बच सकता था, इनडायरेक्टली वो चाहता था कि बचे, लेकिन डायरेक्टली तो कोई युद्ध करेगा तो वो समर्थ तो था ही, अटैक तो करेगा ही, मतलब विरोध तो करेगा उसका। तो इसमें क्या हुआ कि यूएसए ने क्या किया कि फिर से यूनाइटेड स्टेट्स की मदद ली और बोला कि एक बैठक बुलाई जाए, सबकी बैठक बुलाई जाए, एक बार बात करने की कोशिश की जाए। अब उस आज देखिए, आज जो सदी चल रही है <coughs> 2021 चल रहा है, 2021 में क्या है कि टेलीकम्युनिकेशन, सैटेलाइट या फिर बहुत ज़्यादा है कि सेकंडों में आप एक मैसेज लिखते हैं, दुनिया किसी भी कोने में पहुंच जाता है, किसी भी कोने में कॉल आती है जाती है। उस समय इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो वहाँ पे तार या फिर जो भेजे जाते थे मैसेज, उनको जाने में काफ़ी टाइम लग जाता था। पता चली इधर से कोई मैसेज भेज दिया, अभी उधर से पहुँचा नहीं, अगला आदमी भी उधर से मैसेज भेज दिया, अभी ये पहुँचा नहीं, पता चली जिस जिसने पहले मैसेज भेजा था वो मैसेज कुछ और भेजा था, उसको पढ़ा, जब दूसरे ने पढ़ा तो उसको लगता था अरे इसके बाद तो मैसेज ये वाला भेजना ही नहीं चाहिए था, लेकिन मैसेज वापस कैसे ले। अब जैसे ही मैसेज वापस लेने के दोबारा मैसेज भेजेगा, तब तक कि दूसरे तरफ से फिर तीसरा मैसेज आ जाएगा। तो बहुत ज़्यादा एक तरह से कम्युनिकेशन गैप आ गया। तो कम्युनिकेशन गैप भी युद्ध की ओर और बढ़ा दिया इसको, क्योंकि वो लोग एक तरह से मान लीजिए कन्विंस होने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कम्युनिकेशन गैप की वजह से, तार को टाइम पर न पहुंचने की वजह से एक नया संकट खड़ा हो गया। और यही क्रम चल ही रहा था कि एक दिन अमेरिका का यूट्यूब विमान, अब देखिए कैसे एकदम युद्ध की ओर धीरे धीरे देश बढ़ रहे हैं। यूट्यूब जासूसी विमान फिर से उड़ान भरा और जैसे ही पहुंचा, मान लीजिए कि फ्लोरिडा की तरफ से, वही जो टेल हम दिखाए थे आपको अमेरिका की, उधर से उड़ान भर के निकलता है। हम यहाँ दिखा देते हैं आपको, इसको थोड़ा सा क्लीन कर देते हैं। तो आप देखेंगे इसमें दूसरे मैप में हम आपको दिखा देते हैं इस चीज़ को, यहाँ साफ साफ साफ। अब यहाँ देखेंगे जो फ्लोरिडा के एरिया है, इधर से उसने उड़ान भरा अमेरिका के यूट्यूब विमान ने। उसका यूट्यूब विमान क्या है कि जासूसी विमान है, शायद आज भी चलता है वो यूट्यूब विमान, हालांकि उसने कई सारे उसमें डेवलपमेंट किए। इधर उड़ान भरा, अब इधर तो रूस पहले से ही बैठा हुआ था, उसने क्या किया, मिसाइल लॉन्च कर दी। और मिसाइल लॉन्च करने से सफाई क्या दी कि हमारे कमांडर ने बिना ज़्यादा सूझबूझ दिखाया या फिर पता नहीं उसका क्या है, अब वो तो बाद में लोग बदल ही जाते हैं, उसने मिसाइल लॉन्च कर दी। अब मिसाइल लॉन्च कर दिया और यूट्यूब विमान को मार के गिरा दिया, तो ये तो सीधे सीधे अमेरिका पे अटैक हो गया।
अब अमेरिका इतना मतलब कि अमेरिका को इतना ये लोग मजबूर कर दिए थे कि अमेरिका युद्ध में कूद ही जाए, क्योंकि अब missile लॉन्च, जैसे आप देखेंगे भारत और चाइना का अभी जो स्टैंड ऑफ चल रहा था, फेस ऑफ चल रहा था, उसमें क्या हुआ था, धक्का मुक्की हुई थी, तब भी इतने missile हमने लगाए, चाइना ने भी लगाए, मतलब मिरर डिप्लॉयेशन चल रहा था, जितना इधर से चाइना लगाए उतना इधर से हम लगाए, इतनी सैनिक हमने अपने एयर डिफेंस सिस्टम लगाए, missile लगाए, लॉन्चर लगाए, कई सारी चीज़ें लगाए, तो सेम चीज़ वहाँ भी चल रहा था। अब सोचिए दोस्तों, अगर यहाँ पे एक missile लॉन्च हो जाती चाइना से, या चाइना से हमारे तरफ, हमारे से चाइना की तरफ, तो क्या होता, सीधे युद्ध स्टार्ट हो जाता, क्योंकि एकदम युद्ध की पृष्ठभूमि या मान लीजिए कि एकदम क्लिक पे खड़े थे कि बस युद्ध हो ही जाता। सेम कंडीशन उस समय भी थी रसिया, क्यूबा और अमेरिका के बीच में। तो क्या किया कि रशिया कमांडर ने missile लॉन्च कर दी और मार के गिरा दिया यूट्यूब विमान को। अब अमेरिका के सामने एक और धर्म संकट खड़ा हो गया कि अब अमेरिका को एकदम युद्ध, अगर missile न लॉन्च करे, युद्ध न करे, तो एक तरह से हार मानी जाएगी कि भाई क्यों दब रहे हो, क्यों डर रहे हो, कैपेबल नहीं हो या तो। तो अमेरिका ने क्या किया, <coughs> अमेरिका ने फिर से एक सोल्यूशन निकाला। उसने कहा कि चलिए एक बार अगर अब दोबारा अटैक हुआ तो उसको हम युद्ध मान के चलेंगे। एक बार उसने फिर से टालने की कोशिश की, फिर से उसने संयुक्त राष्ट्र की मदद ली, फिर से बात करने की कोशिश की, लेकिन अभी ये क्रम चल ही रहा था। उसके बाद क्या हुआ कि एक देखेंगे आप, एक 26 अक्टूबर की घटना है। 26 अक्टूबर को क्या हुआ, 27 अक्टूबर को उसने मार के गिरा था, उसके एक दिन हम पहले चलते हैं। 26 अक्टूबर को क्या हुआ कि रसिया की एक पनडुब्बी थी, वो क्यूबा के चारों तरफ घूम रही थी, मान लीजिए यहीं पे से। तो अमेरिका ने क्या किया, उसको घेर लिया, मतलब उसको डिटेक्ट कर लिया। रडार डाल के, सोनार जिसको कहते हैं, पानी में सोनार काम करता है और पानी के बाहर रडार काम करता है। तो उसको रडार सोनार डाल के उसने मतलब डिटेक्ट कर लिया। वो टारपीडो आप सुने होंगे, भारत ने भी अभी एक बनाया है। अगर कहेंगे तो हम टारपीडो और ये इसके बारे में अलग video अलग video बना देंगे, कैसे डिटेक्शन होता है रेडियो सोनार और ये सब रडार का। तो उसने 26 अक्टूबर को क्या हुआ, छब्बीस, ये उन्नीस सौ बासठ चल रहा है, आप देखेंगे 26 अक्टूबर को 26 अक्टूबर को एक बी फिफ्टी नाइन, बी उनसठ जिसका अमेरिका ने नाम दिया था, परमाणु पनडुब्बी थी। अब उसमें क्या हुआ कि अमेरिका को ये पता नहीं था कि ये परमाणु पनडुब्बी है, और उसने क्या किया, उसको घेर लिया। उसको लग रहा था कोई नॉर्मल पनडुब्बी होगी। अब इतनी बड़ी गलती अमेरिका कर रहा था, क्योंकि अगर परमाणु पनडुब्बी को घेर रहे हो भाई, अभी तक missile missile की बात चल रही थी, वो नॉर्मल missile थी, परमाणु वाली missile नहीं थी। अब missile उसको पनडुब्बी को घेर लिया। पनडुब्बी में तीन चार लोग जो मेंबर थे, उसके क्रू मेंबर थे। अब उसमें भी बहुत तर्क वितर्क हो, भाई अगर इस बार परमाणु छोड़ देते, या तो वो पनडुब्बी को बचाते, या सरेंडर करते, या फिर युद्ध कर देते। अब उन्हें बहुत तर्क वितर्क चल रहा था, क्योंकि कम्युनिकेशन भी इतना अच्छा नहीं था कि हम वहाँ से तुरंत परमिशन लेते कि हम घिर गए हैं, बताइए क्या करें, मारे कि ना मारें, या लॉन्च करें कि ना लॉन्च करें, परमाणु चलाएँ कि ना चलाएँ।
भाई परमाणु मिसाइल उनके पास थी, अमेरिका को ये चीज़ पता नहीं था। अमेरिका जोश में था, उसको घेरे था घेरे था, सरेंडर करवाने के लिए कह रहा था। अगर अमेरिका ये जान नहीं था कि एक बार अगर परमाणु लॉन्च हो गया, परमाणु missile लॉन्च हो गई तो फिर क्या होगा, पूरा पूरी दुनिया ख़त्म हो जाती। ये सबसे चरम था उसका कि यहाँ पे जब परमाणु पनडुब्बी घिर गई, उसने अपने हेलीकॉप्टर लगा रखे थे और पोत लगा रखे थे, जहाज़ लगा रखे थे, घेर रखे थे, सरेंडर करने के लिए कह रहे थे। उसमें जो एक मेंबर थे उन्होंने तो पूरे एकदम बोर्ड पे ले आ दिया कि अब नहीं, तुरंत missile लॉन्च करेंगे, परमाणु missile मार देंगे। और एक बार अगर परमाणु युद्ध शुरू हो जाता तो समझ लीजिए कि वो युद्ध विश्व युद्ध का दर्जा ले लेता और विश्व युद्ध होता, पूरी दुनिया ख़त्म होकर रह जाती। ये घटना इतनी खतरनाक, मतलब एकदम खतरनाक मोड़ पे पहुंच चुकी थी। काफ़ी तर्क वितर्क होने के बाद जो मंगर ने क्या किया, मेंबर ने क्या किया कि उसने डिसाइड किया कि ठीक है सरेंडर कर देंगे। किसी तरह से वो लोग उसको ले जाके कैरेबियन द्वीप में, ये कैरेबियन सी है, इधर ले जाकर उन्होंने कहीं पे उसको सरेंडर करवाया, कैरेबियन सी में सरेंडर करवाया कहीं पर किसी द्वीप पर। तब उनको बाद में पता चला कि ये परमाणु मिसाइल थी। कितनी बड़ी गलती करते करते अमेरिका बच गया कि वो लोग रिपेल नहीं किए, मतलब कि लॉन्च नहीं किए, missile मार देते पूरी दुनिया खत्म हो जाती, विश्व युद्ध शुरू हो जाता, विश्व युद्ध थर्ड शुरू हो जाता, जिसकी लोगों ने कल्पना नहीं की। अभी तक दोस्तों जो दो युद्ध हुए वो परमाणु युद्ध नहीं थे, नॉर्मल युद्ध थे, मतलब बम बारूद वाले युद्ध थे। परमाणु का यूज केवल दो बार हुआ, एक हिरोशिमा पर और एक नागासाकी पर। 1945 में अमेरिका ने मारा जापान पर। ये जापान के दो शहर हैं, हिरोशिमा और नागासाकी। उस समय के ये डेवलप शहर थे। उनके परिणाम देख रहे हैं आप। अगर आज की डेट में तब उतने तब तो उसने ट्रायल के रूप में इसको मारा था कि चलेगा कि नहीं चलेगा या फिर क्या इसका परिणाम होगा। आज की डेट में आप देखेंगे कि आज की डेट में अगर युद्ध हुआ तो पूरा कितने हथियार इकट्ठा हैं, बहुत सारे परमाणु देश हैं, परमाणु हथियार रखे हुए हैं, और अमेरिका और रसिया ने तो एकदम जखीरा तैयार कर रखा है इनका, बहुत ज़्यादा हथियार हैं इनके पास, परमाणु हथियार, उतने missile, उतने बम, हर चीज़ इन्होंने इकट्ठा कर रखा है। तो दोस्तों ये घटना 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ की है। यहीं से युद्ध डिसाइड होता है, लेकिन उन्होंने क्रू मेंबर ने सरेंडर कर दिया। तो युद्ध होते होते एक घटना यहाँ से बच गई, लेकिन अभी ख़त्म नहीं हुई है बात, अभी आगे भी चीज़ें बची हुई हैं। अभी बात चल रही थी, फिर से संयुक्त राष्ट्र का लिया गया कि किस तरह से युद्ध को बचाया जाए। अब यहाँ से जो कैनेडी थे, उधर से क्रुश्चेव थे। अब कैनेडी कह रहे थे कि भाई, कैनेडी में क्या कहा कि मतलब ये उन्होंने मीडिया में नहीं आके कहा, कोई पब्लिकेशन नहीं हुआ इसका, लेकिन उन्होंने अंदर बात की कि भाई हमने जो तुर्की में, जो इटली में missile लगा रखी है उसको हम हटा लेंगे। रसिया यही चाहता था कि भाई हमारे सिर से तुम missile हटाओ पहले, क्योंकि हमेशा युद्ध का खतरा बना रहता है उसके ऊपर, कब यहाँ से missile मार दें, रसिया ख़त्म हो जाए। तो उसने कहा भाई हमारे सिर से तुम missile हटा लो। हालांकि रसिया अपने काम में सफल हुआ, लेकिन अमेरिका ने क्या किया, गुप्त संधि कर ली। और रसिया को क्या करना पड़ा, रसिया ने ये एक्सेप्ट किया कि हाँ ठीक है, हम क्यूबा से अपना हथियार वापस रसिया उठा ले जाएंगे।
तो एक तरह से देखेंगे वैश्विक पृष्ठभूमि या विश्व के सामने क्या हुआ कि एक तरह से आप देखेंगे कि रसिया की आलोचना होने लगी कि रसिया की हार हुई इस तरह से, क्योंकि यहाँ क्या हुआ कि रसिया को हथियार वापस करना पड़ा, लेकिन अमेरिका ने पब्लिश ही नहीं किया कि हमने क्या किया। हाँ हाँ ये था कि अंदर अंदर की बात थी, बाद में तो पता चल ही गया कि भाई वहाँ से हथियार हटने लगे हैं, लेकिन बाहर से क्या हुआ, रूस की एक तरह से हार होती हुई दिखी, उसको अपने हथियार लौटाने पड़े। वहाँ भी काफ़ी ज़्यादा रसिया में भी इसकी चर्चा हुई। भाई आगे चल के देखेंगे ख्रुश्चेव की सरकार गिर गई इसकी वजह से। हालांकि ये युद्ध केवल उसका एक ही कारण नहीं था, और भी उसके एस्पेक्ट एस्पेक्ट थे, लेकिन ये एक महत्वपूर्ण माना जा सकता है कि एक तरह से हार हुई। भाई तुम इतना सामान उठा के वहाँ से वहाँ ले गए, कुछ कर भी नहीं पाए ज़्यादा, लॉन्च भी नहीं कर पाए, और अंतिम अपना सामान उठा के यहाँ ले आए। तो यहाँ देखेंगे कि रसिया को नुकसान उठाना पड़ा इस जगह, लेकिन ये था कि वो जो चाहता था, मिसाइल हटवाना चाहता था, वो मिसाइल हटवा लिया। तो दोस्तों अगर आप कहें थोड़ा सा मैं आपको <coughs> video ख़त्म करते करते फिडेल कास्त्रो के बारे में बता देते हैं। फिडेल कास्त्रो अभी भी जिंदा थे 2016 तक। इनकी डेथ 2016 में हो गई, अभी 2021 चल रहा है, 2016 में इनकी डेथ हो गई थी। तो अभी ये क्या थे, पहले वहाँ के पीएम बने थे, फिर धीरे उसके बाद राष्ट्रपति भी बन गए, और इसके बाद मतलब ये मार्क्सवाद, देखिए किस तरह से मार्क्सवाद वहाँ चलता रहा आगे भी। हालांकि पूंजीवाद पहले था, लेकिन मार्क्सवाद वहाँ, मार्क्सवाद नहीं कह सकते हैं, कम्युनिस्ट कह सकते हैं, कम्युनिज्म वहाँ आगे बढ़ता रहा। तो दोस्तों आप देखेंगे कि दुनिया किस तरह से बची। हम आशा करेंगे कि आगे भी परमाणु युद्ध ना हो, दुनिया बची रहे, क्योंकि परमाणु युद्ध इतने विध्वंसक होते हैं, इतने खतरनाक होते हैं, आप भी जानते होंगे, आप भी समझते होंगे कितने खतरनाक होते हैं। तो इसी तरह की इंटरेस्टिंग टॉपिक की video पाने के लिए आप हमें कमेंट में बताएं। अगर आप किसी तरह के टॉपिक पे video चाहते हैं कमेंट में लिख के बताएं, हम उस पर video बना देंगे। या फिर आप हमारे चैनल पर बने रहें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसके चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अगर video अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, और जाते जाते बेल आइकन घंटी के बटन को जरूर दबाएं, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पर video लाते रहेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी पहुंचे और आप इस video को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों इस video में यहीं तक, धन्यवाद, जय हिंद।